उत्तरी जिला पोलिसी पोलिस की स्पेशल स्टाफ ने आधा किलो हेरोईन के साथ एक दमपती को गिरफतार किया है। गिरफतार किये गए आरोपित राजकुमार उर्फ बुलबुल और मरियम है। पुलिस ने इनके पास से एक महेंगी कार भी बरामद की है। उत्तरी जिला पुलिस उपायुक टैं इंस्पेक्टर संजीव कुमार की देखरेक में गठे टीम SI विनीट, ASI जस्पाल की टीम ने दोनों को गिरफतार कर लिया। आरोपितों की कार से पुलिस को 500 ग्राम हेरोईन बरामद हुई। DCP North District Anto Alphos ने पताया 29 माई को स्पेशल स्टाफ को इस दमपती के बारे में खबर मिली। पता चला ड्रग तसकर राजकुमार उर्फ बुलबुल अपनी पत्नी मरियम के साथ लोनी गाजियाबाद यूपी से मोती नगर दिल्ली में ड्रग की सप्लाई करने जा रहा है। व इसके बाद तिमारपूर्थाना पुलिस ने NDPS Act के तहट दमपती को गिरफतार कर लिया। आरोपी राजकुमार ने पूछताच में बताया वो हेरोईन फते गंज बरेली से खरीद कर लाया था। उसने अपनी पत्नी को इस धंधे में इसलिए साथ रखा ताकि गारी में मह दमपती एक साथ कार में बैठ कर हेरोईन की तसक्री करते थी। यह भी पता चल है कि आरोपित महिला मरियम पहले अपनी मा के साथ मिलकर ड्रग तसक्री करती थी। पिछले साल दिसमबर में क्राइम ब्रांच की नाकोटिक सेल ने उसे अरेस्ट किया जो इस साल अप्रेल मे पैरोल पर छूट कर आए. 32 साल का आरोपी राजकुमार साल 2008 से इस धंधे में शामिल है. उसने काली कमाई से ही SUV जैसी लगजरी गाड़ी खरीदी थी. इस पर लाहौरी गेट और क्राइम ब्रांच में केस दर्ज है. यह दमपती जुगी शिवबस्ती, रामा रोड मोती नगर इलाके में रहता है. संसनी ओफ इंडिया नेटवर्क संसनी जाओवर्क